नमस्कार, मैं Altaf और बात करूंगा एक और Altaf की जो अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन इंसाफ उसे आज भी चाहिए। Altaf के पिता ने पुलिस पर यह आरोप लगाया है कि पुलिस वाले उस लड़की के घर वालों के साथ मिलकर उसके बेटे की हत्या कर दी है, वो भी पुलिस थाने के अंदर। कुछ वक्त पहले पुलिस Altaf को उसके घर से उठाती है और पूछताछ के लिए थाने ले जाती है, लेकिन दूसरे दिन अस्पताल में उसकी लाश मिलती है और पुलिस कहती है कि Altaf ने थाने के नल में अपने जैकेट से गले में लगाकर फांसी लगा ली खुद को, और वो आत्महत्या का केस बनाती है Altaf के नाम पर। मगर Altaf के पिता का कहना है कि जिस कागज़ पे उसने सिग्नेचर किया वो उसको पढ़ना ही नहीं, पढ़ा ही नहीं, क्योंकि उसे नहीं आता। वो अंगूठा लगाता है और पुलिस ने जहां अंगूठा लगाने कहा वो लगा दिया, लेकिन मेरा बेटा सुसाइड नहीं कर सकता, उसकी हत्या हुई है पुलिस के द्वारा और उस लड़की के घर वालों द्वारा, जिसका आरोप Altaf पे लगा है कि 16 साल की लड़की को उसने, वह Altaf ने भगाया है। मगर ये एक सवाल है कि जब पुलिस Altaf की खोज में उसके घर आती है तो Altaf अपने घर पर मिलता है खाना खाते हुए। मगर एक सवाल है मेरा कि अगर कोई इंसान किसी को, किसी की लड़की को भगाता है तो वो अपने घर पे क्या कर रहा है, और वो भी अपने घर वालों के साथ खाना खा रहा है। पुलिस के, के पास इसका कोई जवाब नहीं है। श्याम मीरा सिंह ने काफ़ी ट्वीट किया है। उस ट्वीट में एक ये भी ट्वीट है कि Altaf एक हिंदू लड़की से प्रेम करता था और वो हिंदू लड़की पंडित थी, जिस वजह से और जो पुलिस थाने में कर्मचारी थे, जो पुलिस थाने के अधिकारी थे, वो भी पंडित थे, इसलिए लड़की पंडित और पुलिस वाले पंडित ने मिलकर उसकी हत्या कर दी। यहीं पर अगर पुलिस थाने में कोई दलित या मुसलमान होता तो शायद Altaf की मौत नहीं होती, उस पर कार्रवाई होती, उसकी जांच होती। लेकिन एक सवाल और है, जब Altaf की मासी ने यह स्टेटमेंट दिया कि उसे गुस्ल करते वक्त जब उसके बॉडी पर देखा गया तो बहुत सारे चोट के निशान थे, उसके सर में गड्ढे के निशान थे। अगर कोई इंसान सुसाइड करता है तो इतने चोट और गड्ढों के निशान कहाँ से आए? ये बिल्कुल तय है। उसकी मासी ने ऐसा कहा है कि Altaf के साथ बहुत ही बुरी तरह से मारपीट हुई है और उसके साथ ज़्यादती हुई है, उस, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई है, उसने आत्महत्या नहीं किया है। और भी काफ़ी ट्वीट ने श्याम मीरा सिंह ने किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि जिस लड़की को भगाने का आरोप Altaf पर है वो उस घर में कुछ महीनों पहले टाइल्स का काम करता था, टाइल्स लगाया था, लेकिन उसके बाद उस घर में आना जाना या उससे किसी तरह का ताल्लुक नहीं था। ये काफ़ी पुरानी बात थी जब उस लड़की के घर पे वो काम करता था, लेकिन ये आरोप बेबुनियाद है कि वो उस लड़की को भगाया है। और अगर उस लड़की को भगाया है तो वो लड़की कहाँ है, किसके साथ है और उसके लड़की के बारे में क्यों नहीं पूछताछ की जा रही है। तो श्याम मीरा सिंह ने उस लड़की के तरफ से एक ट्वीट किया है कि मुझे फिक्र होती है उस लड़की की कि वो लड़की इस वक्त कहाँ है, किस हाल में है, जिंदा है या मर गई। Altaf की Altaf तो इस दुनिया से चला गया, लेकिन उस लड़की का क्या हुआ। एक और ट्वीट में श्याम मीरा सिंह ने लिखा है कि Altaf के पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी आत्महत्या और फांसी लगाने की बात कही गई है, तो ये पोस्टमार्टम कितना सही है इसकी भी जांच होनी चाहिए और उस लड़की की तलाश जल्द से जल्द पुलिस करे ताकि सच बाहर हो आके सामने आए कि Altaf ने उसे किडनैप कराया है या Altaf ने किसी और के साथ उसको दिल्ली भेज दिया है, ऐसा भी उन्होंने कहा है। तो खैर Altaf से जुड़ी और कासगंज थाने से जुड़ी जानकारी मिलती रहेगी आपको The Kantap की तरफ से, और जो भी अपडेट आते रहेंगे Altaf के केस में वो भी आपको मिलती रहेगी अपडेट। बने रहे मेरे साथ और देखते रहें The Kantap. धन्यवाद।